सुनने वाले सभी श्रोताओं को नमस्कार। जैसा कि हम जानते हैं, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है आदिकाल। हिंदी साहित्य को चार कालों में बांटा गया है: आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल। आइए आज हम जानते हैं कि आदिकाल किसे कहते हैं। हिंदी साहित्य की शुरुआत जिस काल से होती है उसे आदिकाल कहा जाता है। हिंदी साहित्य के प्रथम भाग को आदिकाल कहा जाता है। आदि का मतलब होता है शुरुआत। हिंदी साहित्य की शुरुआत जहां से होती है उसे आदिकाल कहा जाता है। और आदिकाल के नाम को लेकर विद्वानों में काफी मतभेद है। जैसे जैसे विद्वानों ने आदिकाल को समझा वैसे वैसे उसका नामकरण भी होता चला गया। तो आइए जानते हैं किस विद्वान ने आदिकाल को क्या नाम दिया है। सबसे पहले तो हम यह जान लेते हैं कि आदिकाल को आदिकाल नाम सबसे पहले हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने दिया। उसके बाद जॉर्ज ग्रियर्सन ने इस काल को चारण काल कहा है। मिश्र बंधुओं ने इसे प्राथमिक या प्रारंभिक काल कहा है। महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने इसे बीजोवपन काल कहा है। यहाँ पर महावीर प्रसाद द्विवेदी और आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी में कई बार कंफ्यूजन हो जाती है, लेकिन आदिकाल जो नाम दिया है वो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने दिया है और महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने बीज वपन काल आदिकाल को कहा है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसे वीर गाथा काल कहा है, लेकिन बाद में इन्होंने भी आदिकाल नाम को ही समर्थन दिया, आदिकाल नाम ही सही कहा। और राहुल सांकृत्यायन ने इसे सिद्ध सामंत काल कहा है। रामकुमार वर्मा जी ने इसे संधि एवं चारण काल कहा है। धीरेन्द्र वर्मा ने इसे अपभ्रंश काल कहा है। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने इसे वीर काल कहा है। राम खिलावन पांडे ने इसे संक्रमण काल कहा है। कपिल कुल श्रेष्ठ ने इसे अंधकार काल कहा है और मोहन अवस्थी एवं सुमन राजे ने इसे आधार काल कहा है। गणपति चंद्र शुक्ल ने इसे आरंभिक काल कहा है। वैसे चलन में जो नाम ज्यादा है वो आदिकाल और वीर गाथा काल है। तो ये थे विभिन्न नाम आदिकाल के, और जिस विद्वान ने जैसा आदिकाल को समझा वैसा वैसा उसका नामकरण किया। तो अब बात आती कि आदिकाल की समय सीमा क्या है। आदिकाल की जो समय सीमा है 1050 विक्रम संवत से लेकर 1375 विक्रम संवत आदिकाल का समय माना जाता है।